हाय फ्रेंड, आपने शकरकंदी पकाने का ऐसा तरीका आज से पहले कभी नहीं देखा होगा। इडली तो आपने बहुत बार बनाई होगी इडली स्टैंड में, पर शकरकंदी आपने आज से पहले कभी पकाई नहीं होगी। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो प्लीज़ एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को ज़रूर फॉलो कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं रेसिपी की तरफ। एक किलो यहाँ पे मैंने शकरकंदी ले ली है। इसे अच्छी तरीके से आपको धो लेना है। तो देख सकते हो sweet Potato को मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है। अब आपको एक कढ़ाई ले लेना है। इसे हम बनाने वाले हैं इडली के स्टैंड में। तो एक कढ़ाई आपको गर्म कर लेनी है। उसमें थोड़ा सा आपको पानी ऐड करना है। पानी बिल्कुल भी ऊपर नहीं आना चाहिए, आपको बिल्कुल थोड़ा सा पानी ऐड करना है। और उसके ऊपर से आपको इडली का स्टैंड रख देना है। ऐसे ही आपको इडली के स्टैंड रख के उसके ऊपर जितने भी sweet Potato आते हैं, शकरकंदी आती है, उतनी आपको रख देनी है। ऐसे आपको पका लेना है 10 से 12 मिनट के करीब। तो चलिए इसे मैं ढक देती हूँ और इसे मैं पका लेती हूँ। पहले आपको फास्ट फ्लेम पे पकाना है दो मिनट के लिए, फिर आपको फ्लेम को स्लो कर देना है। तो देख सकते हो बहुत आसान तरीके से हमारी शकरकंदी पक गई है। अगर इस तरीके से आपने शकरकंदी को पकाया तो उसकी मिठास बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, बिल्कुल शक्कर जैसी लगती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। पहली बार आया तो सब्सक्राइब जरूर।